Good morning class second Hindi कक्षा में आपका स्वागत है। और मैं आशा करती हूँ कि आप लोग सब स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और अपने घरों पे होंगे। तो बच्चों, आज हम अपनी हिंदी पाठ्य पुस्तक जयंती के दूसरे पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है बीरबल की सूझबूझ। पिछली वाली क्लास में हमने पाठ एक का अध्ययन किया था, जो कि एक कविता थी, सीखो। और आज हम पाठ दो, बीरबल की सूझबूझ का अध्ययन करेंगे। तो बच्चों, वैसे तो अकबर और बीरबल की हमने बहुत सारी कहानियाँ सुनी हैं और हमने देखा है कि जो बीरबल थे वो क्यों फ़ेमस थे, क्यों प्रसिद्ध थे? अपनी बुद्धिमानी की वजह से। तो आइए ऐसी ही एक चित्रकथा मतलब कि एक स्टोरी को हम देखते हैं और सुनते हैं। तो कहानी इस प्रकार से है। एक दिन अकबर अपने दरबारियों के साथ अपने दरबार में बैठे हुए थे। बादशाह अकबर ने सोचा, क्यों ना दरबार में बैठे सब लोगों की बुद्धि की परीक्षा ली जाए। तो उन्होंने एक बोर्ड पर एक लंबी रेखा खींची और सबको बोला कि आपको इस रेखा को छोटा करना है, लेकिन एक शर्त है। और वो शर्त क्या है कि आपको रेखा तो छोटी करनी है, लेकिन उसको बिना मिटाए। सब लोग सोचने लग गए, अरे ऐसे कैसे हो सकता है, बिना मिटाए रेखा कैसे छोटी हो सकती है? सारे दरबारियों ने अपना दिमाग लगाया और सब फेल हो गए। वो नहीं समझ पाए कि बिना मिटाए रेखा छोटी कैसे हो सकती है। सबने हार मान ली। तब राजा अकबर ने बीरबल से कहा, क्यों बीरबल, तुमने भी हार मान ली? तो बीरबल ने कहा, जी हजूर, ऐसे कैसे मैं हार मान सकता हूँ, आप देखिए। बीरबल आगे बढ़ा और उसने खींची हुई रेखा के नीचे एक बड़ी सी रेखा खींच दी। यह देखकर सब लोग हैरान हो गए और वो सोचने लगे, अरे ये तो बहुत आसान था, हमने तो ऐसा सोचा ही नहीं। तो यह देखकर सब लोग बीरबल की वाहवाही करने लगे और कहने लगे, अरे वाह बीरबल, तुम्हारी बुद्धिमानी रंग लाई। बीरबल की बुद्धिमानी से खुश होकर राजा अकबर ने उसे इनाम दिया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है?
इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपनी सूझबूझ और बुद्धिमानी का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे कि हम कठिन से कठिन परिस्थिति और कठिन से कठिन काम को भी आसान बना सकते हैं। जिस प्रकार बीरबल ने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके उस रेखा को छोटा कर दिया, उसी प्रकार हमें भी अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल करके सारे कार्य को सावधानी से करना चाहिए। ऐसा कोई भी कार्य नहीं है जिसे हम नहीं कर सकते, लेकिन शर्त ये है कि हमें अपनी बुद्धि को इस्तेमाल करना है।